नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं चंद्र सिंह आप सभी का चैनल पर स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, कक्षा तीन के हिंदी विषय की weekly WhatsApp क्विज है वो आज 2nd अक्टूबर शनिवार को आ गई है, जिसे हम हल करने वाले हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, अब आपको ध्यान देना है कि अब की बार विशेष करके एन ए एस, ये देखो एन ए एस यानी नेशनल अचीवमेंट सर्विस, तो नेशनल अचीवमेंट सर्विस का जो ये क्विज होती है वो तीसरी क्लास, पांचवी क्लास, आठवीं क्लास और दसवीं क्लास के लिए होती है। तो आप तीसरी क्लास के विद्यार्थी हैं तो देखो नाम लिखा हुआ है R S C E R T Udaipur के द्वारा एन एस क्विज तैयार की गई है। तो आपको ऑनलाइन हल करनी बहुत ही ज़रूरी है, जिसका डाटा विश्लेषण बढ़िया ढंग से हो पाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, और साथ साथ में ये अभी चार पाँच दिन बाद में आपका सेकंड टेस्ट होगा, उसके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, उसमें भी ये प्रश्न आ सकते हैं, क्योंकि पिछले जो फर्स्ट टेस्ट था उसमें भी वो प्रश्न आए थे। तो प्यारे विद्यार्थियों, अपने प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबा दीजिए। पढ़िए ये क्या लिखा हुआ है। जंगल में हाथियों का परिवार एक नदी के किनारे रहता था। एक बार गर्मियों में वर्षा नहीं हुई और नदी सूख गई। हाथियों के लिए पीने का पानी नहीं था। हाथी का बच्चा बीमार हो गया। हाथियों का परिवार पानी की खोज में घूमने लगा। तीन दिन बाद उन्हें एक झील दिखाई दी। झील में बहुत सारा पानी था। सभी हाथियों ने पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई और उस दिन से वे झील के किनारे खुशी खुशी रहने लगे। आगे पढ़ते हैं बच्चों, इसमें से प्रश्न क्या आया है। ये लो प्रश्न, ये कहानी किसके बारे में है? हाथियों के बारे में, जंगल के बारे में, नदी के बारे में, झील के बारे में। वैसे तो चारों नाम है, वैसे तो चारों नाम है, लेकिन कहानी का मुख्य आधार पात्र कौन है? हाथी। क्या है? हाथी। तो आपके इस पहले प्रश्न का उत्तर भी पहला है। एनएस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है प्यारे विद्यार्थियों, नेशनल अचीवमेंट सर्वे के लिए, तो आपको इसे हल करना है। हाथियों का परिवार कहाँ रहता था? कुएं के पास, नदी के पास, झील के पास और पहाड़ के पास। तो प्यारे बच्चों, वो रहता था नदी के पास। आपने वो पेरा पढ़ा होगा ऊपर गद्यांश, उसको देखकर आप सावधानी से उत्तर दे सकते हैं कि हाथियों का परिवार कहाँ रहता था? नदी के पास। तो दूसरा उत्तर हो गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। अगला प्रश्न देखो, पीने का पानी न होने के कारण कौन बीमार पड़ गया? सभी हाथी, सभी जानवर, हाथी का बच्चा और बूढ़ा हाथी। तो कौन बीमार पड़ गया? हाथी का बच्चा, यानी आपका तीन नंबर उत्तर है, हाथी का बच्चा बीमार पड़ गया। आगे बढ़ते बच्चों अगले प्रश्न की तरफ। हाथियों ने क्या खोजा? पेड़ खोजा, पानी खोजा, भोजन खोजा और जंगल खोजा। तो क्या खोजा था उन्होंने? पानी खोजा था बच्चों। क्या खोजा था उन्होंने? पानी खोजा था। तो ये दूसरा आपका उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखो, ये रहा, नन्हा हाथी बीमार हो गया, नन्हा हाथी बीमार हो गया, नन्हा हाथी बीमार हो गया। और बीमार शब्द को अंडरलाइन कर रखा है, बीमार शब्द को क्या कर रखा है, अंडरलाइन यानी रेखांकित कर रखा है। अब देखो नीचे क्या कहा गया है कि दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का उल्टे अर्थ वाला शब्द कौन सा है। तो रेखांकित शब्द कौन था, बीमार। अब बीमार का उल्टा क्या होता है, विलोम शब्द क्या होता है, मोटा, पतला, कमजोर, स्वस्थ। तो बीमार का क्या होता है प्यारे विद्यार्थियों, स्वस्थ होता है। क्या होता है, स्वस्थ होता है। तो स्वस्थ आपका चार नंबर है, चार नंबर आपका उत्तर स्वस्थ हो गया प्यारे विद्यार्थियों। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखो, ये आ गया कैलेंडर, आपका कैलेंडर है और आप इसे सावधानी पूर्वक देखोगे। बहुत ही शानदार तरीके से ये प्रश्न पूछा गया प्यारे विद्यार्थियों। देखो दिए गए कैलेंडर को देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब कैलेंडर है जनवरी 2011 का, कैलेंडर कब का है, जनवरी 2011 का। और देखो शुक्रवार को नया वर्ष लग रहा है तो नौ वर्ष है। उसके बाद दो तीन चार पाँच छः आठ नौ दस तेरह तारीख को देखिए, तेरह तारीख को लोहड़ी है, चौदह तारीख को पोंगल है चौदह जनवरी को, फिर पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस को कुछ नहीं है। छब्बीस को क्या है, गणतंत्र दिवस है। छब्बीस जनवरी को क्या है, गणतंत्र दिवस जो हम अपने विद्यालयों में धूमधाम से बनाते हैं। फिर इकतीस तक कुछ नहीं है। तो हमने इस कैलेंडर को सावधानी पूर्वक देख लिया। अब जो नीचे प्रश्न दिए हुए हैं अब उनके उत्तर हमें देने हैं, तो इस कैलेंडर को हम बार बार देखेंगे। देखो पहले तो पहला प्रश्न कि 26 जनवरी को को क्या था, 26 जनवरी को क्या था। तो आप इस प्रश्न का उत्तर पोंगल, गणतंत्र दिवस, लोहड़ी और नववर्ष। तो 26 जनवरी को प्यारे बच्चों क्या था, गणतंत्र दिवस था। क्या था, गणतंत्र दिवस। आप ऊपर देख सकते हैं, ये देखो 26 जनवरी को क्या है, गणतंत्र दिवस है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका दो नंबर हो गया, गणतंत्र दिवस। अगला प्रश्न देखो बच्चों, अगला प्रश्न, जनवरी 2011 में कितने रविवार थे? यहां पर रविवार पूछे कितने थे, तीन चार पांच छह, यानी कितने रविवार, संडे कितने थे। तो प्यारे विद्यार्थियों हमें वापस कैलेंडर में जाना पड़ेगा और रविवार गिनने पड़ेंगे कितने रविवार थे। कैलेंडर को वापस देखो प्यारे विद्यार्थियों, सावधानी पूर्वक आप समझ जाओगे। ये लो आपका कैलेंडर आ गया। अब आपको रविवार देखने, कहाँ है रविवार, ये रहा रविवार। तो तीन तारीख को रविवार, दस को रविवार, सत्रह को, चौबीस को, इकतीस को, तो एक दो तीन चार पाँच। तो जनवरी 2011 को कितने रविवार थे, पांच रविवार थे। कितने रविवार थे, पांच रविवार थे। तो अब चलो बच्चों अपने वापस प्रश्न की तरफ चलते हैं।
ये लो प्रश्न, जनवरी 2011 में कितने रविवार थे? पांच। तो पांच कौन से ऑप्शन में है? तीन नंबर ऑप्शन में है। तो जनवरी 2011 में कितने वार थे? तो ऐसे सारे वार देख सकते हैं, सोमवार कितने थे, मंगलवार कितने थे, ये देख सकते हैं अपने। अगला प्रश्न देखिए प्यारे विद्यार्थियों, अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है आपका जनवरी माह का अंतिम शुक्रवार, जनवरी माह का अंतिम शुक्रवार किस तारीख को था? जनवरी माह का अंतिम शुक्रवार किस तारीख को था? तो अंतिम शुक्रवार देखना, जितने भी शुक्रवार है उनमें अंतिम शुक्रवार देखना है आपको। वापिस हम बच्चों कैलेंडर में जाते हैं, अंतिम शुक्रवार यानी अंत का शुक्रवार देखना है आपको। ये रहा आपका कैलेंडर। अब देखो शुक्रवार कहाँ है, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार। ये लो शुक्रवार आ गया। देखो एक तो एक तारीख को शुक्रवार है, फिर आठ को शुक्रवार है, फिर पंद्रह को है, फिर बाईस को है और फिर उनतीस को है। तो देखो अंतिम कौन सा हो गया भी, ये एक नंबर हो गया, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, तो उनतीस, उनतीस जनवरी को अंतिम शुक्रवार है। उनतीस जनवरी को क्या है? अंतिम शुक्रवार है। तो वापिस अपने प्रश्न में जाते हैं, पूछा है कि अंतिम शुक्रवार कब है। ये रहा जनवरी माह का अंतिम शुक्रवार, कितनी तारीख को था? उनतीस को। कितनी तारीख को था आपका? उनतीस को। तो आपका तीन नंबर उत्तर हो गया कि उनतीस जनवरी को अंतिम शुक्रवार था। तो आप सावधानी पूर्वक देखो, पहले कैलेंडर देखो। अब जैसे आप कैलेंडर को देखते हैं तो आपको पता चल जाता है कि ये शुक्रवार है और अंतिम शुक्रवार उनतीस है, तो आप उत्तर दे देते हैं। तो सावधानी पूर्वक आपको इन प्रश्नों के उत्तर देने। प्यारे विद्यार्थियों, बहुत ही आसान प्रश्न है, लेकिन समझना बहुत ही जरूरी है कि अंतिम शुक्रवार उनतीस जनवरी को था। प्यारे विद्यार्थियों, डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टाग्राम चैनल है, यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है, व्हाट्सएप ग्रुप है, इन सभी के लिंक दिए गए हैं, आप क्लिक कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। लोहड़ी किस दिन मनाई जाती है? लोहड़ी किस दिन मन, ऐसा, किस दिन मनाई थी? मंगलवार को, बुधवार को, गुरुवार को, शुक्रवार को। अब हमें जाना है वापस कैलेंडर में कि लोहड़ी किस वार को मनाई थी। तो चलते हैं, लोहड़ी का वार क्या है? लोहड़ी, लोहड़ी है वो पंजाब में हिंदुओं द्वारा मनाए जाने वाला त्योहार है। ये रहो, ये लो बच्चों, लोहड़ी तेरह तारीख को मनाई जाती है, तेरह जनवरी को। और वार क्या है? ये देखो बुधवार। क्या वार है बच्चों? बुधवार। चलो चलते हैं हम कैलेंडर में, तो हमने देख लिया, अब प्रश्न में चलते हैं कि बुधवार हमारा कहाँ है। ये लो प्यारे विद्यार्थियों, लोहड़ी किस दिन मनाई जाती है? बुध, किस दिन मनाई थी? बुधवार को। किस दिन मनाई थी? बुधवार को। हर बार बुधवार को नहीं, तेरह तारीख को मनाई जाती है, कभी कोई बार कभी कोई बार, लेकिन अब की बार जो दो हज़ार ग्यारह मनाई गई थी वो बुधवार को मनाई गई थी। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न के बाद।
अगला अगला प्रश्न क्या है? लोहड़ी के ठीक बाद वाला रविवार कौन सी तारीख को पड़ता है? लोहड़ी के ठीक बाद वाला रविवार कौन सी तारीख को पड़ता है प्यारे विद्यार्थियों? तो हमें एक बार फिर अपने कैलेंडर को देखना पड़ेगा। चलो हम कैलेंडर की तरफ चलते हैं। लोहड़ी के ठीक बाद वाला रविवार किस तारीख को पड़ता है? अब देखो लोहड़ी कहाँ है, ये रही आपकी लोहड़ी। इसके ठीक बाद रविवार है क्या? देखो ये गुरुवार है, ये शुक्रवार है, ये शनिवार है और फिर ये रविवार। ये लो भाई सत्रह तारीख है। कौन सी तारीख है? सत्रह जनवरी। सत्रह जनवरी क्या पूछा गया है? लोहड़ी के ठीक बाद वाला रविवार। तो ठीक बाद में यही रविवार आता है पहले सत्रह तारीख। ठीक बाद तो गुरुवार है, लेकिन यहाँ पर पहला रविवार सत्रह तारीख को आता है, सत्रह जनवरी को। कब आता है? सत्रह जनवरी को आता है। तो हम देखते हैं ये लो, लोहड़ी के ठीक बाद वाला रविवार कौन सी तारीख को पड़ता है? तो सत्रह को। तो आपका उत्तर हो गया चार नंबर। तो प्यारे विद्यार्थियों इस प्रकार से आपको हल करना है। ये एनएस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है प्यारे विद्यार्थियों। अब की बार तीन क्विज दी गई है, सभी क्विज में आपको अभी हल करवाने वाला हूं उस, और आप उसे जाकर देख सकते हैं। अगर बच्चों वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान भी दबा दीजिए। बच्चों आपने अंत तक देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को अन्य साथियों से शेयर कर दीजिए। अगली क्विज में मिलेंगे आपकी तीसरी क्लास की अगली क्विज में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद। मुझे चंद्र सिंह को आप जाने की इजाज़त दीजिए। वंदे मातरम।